हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी लोग? I hope यार आप सब अच्छे होंगे। तो गाइस यार आज हम फिर से खेले जा रहे हैं माइनक्राफ्ट एंड माइनक्राफ्ट ट्रायल। तो यार वीडियो को एंड तक जरूर देखना और गाइस यार चैनल को सब्सक्राइब कर दो यार एंड बेल आइकन को भी ऑन कर देना। तो एनीवेज वीडियो स्टार्ट करते हैं। ओके गाइस यार तो ये जो gameplay है ना, ये एक सर्वाइवल gameplay होने वाला है। तो सबसे पहले हम ट्राई करने वाले हैं माइनक्राफ्ट एंड जैसा कि आप सभी देख सकते हो यहाँ पर मेरे पास दो दो वुल्फ है। और एक बात मैं आपको बताऊं, ये मेरे पालतू नहीं है, बट फिर भी ये मेरे को ही पता नहीं क्यों देख रहे हैं। इनको ऐसा लग रहा है कि मैं इनको भाई अड्डे उड्डी खिलाऊंगा। बट एनीवेज गाइस यार जैसा कि आप सभी देख सकते हो ये वाला जो वर्ल्ड है मेरे को काफी ज्यादा सही लग रहा है। मतलब यहाँ पर एक दो तीन बायोम्स है, ये सिंपल वाली, और यहाँ पर ये डेजर्ट वाली बायोम है, इसके अलावा वो आइस वाली जहाँ पर हमको भाई पोलर बेयर मिल सकता है। बट एक सेकेंड, अगर गाइस आप ध्यान से देखोगे ना तो उस जगह पर एक स्ट्रक्चर है मेरे हिसाब से जहां पर हमें ट्रेजर मिल सकता है, या वो कोई कुआं है। मतलब इससे पहले शायद मैंने उसको कहीं देखा है। बट एनीवेज गाइज वहां पर भी जाएंगे, बट उससे पहले जैसा कि आप सभी को पता होगा कि माइनक्राफ्ट का एक यूनिवर्सल रूल है कि यहाँ पर आते ही आपको सबसे पहले वुड कलेक्ट करनी है। तो सबसे पहले गाइज ये कलेक्ट करते हैं, इसके थ्रू ना थोड़े बहुत हम आइटम्स मतलब जो टूल्स होते हैं ना वो क्राफ्ट कर लेते हैं। ओके गाइज यार तो जैसा कि आप सभी देख सकते हो मैंने भाई लिटरली काफी सारे जो वुड है ना उसको कलेक्ट कर लिया, और जो हमारी एक्स है वो भी जस्ट टूटने वाली है। ओके तो थोड़ी सी बस इसकी पावर बची है। एंड गाइज यार जैसा कि आप सभी देख सकते हो यहाँ पर ना एक केव है, बट यार ये मेरे को छोड़ के क्यों नहीं जा रहे? हेलो भाई जाओ यार यहाँ से। ठीक है भाई इनको हमारे साथ ही रहने दो, क्या पता हमारी ऐसी प्रोटेक्शन करे, वैसे इनको यहाँ टेम करना पड़ता है। बट एनीवेज गाइज यार यहाँ से भी ना हम थोड़े बहुत स्टोन्स ले लेते हैं। बट एक सेकंड मेरे को ऐसा लगा कि वहाँ ज़ोंबी है, तो यार मेरे को ना देखकर उतरना पड़ेगा। एंड गाइस यार जो जो हमें चीज़ें मिलती है ना यहाँ से वो यार वो जल्दी से कलेक्ट कर लेते हैं। मैं कोल कलेक्ट कर ही रहा था, मेरे को यहाँ पर आयरन भी मिल गया, तो इसको भी कलेक्ट करते हैं। बट एक सेकंड यार यहाँ ज़ोंबी वोम्बी ना आ जाए। एंड ओके तो मैं अंदर नहीं जाने वाला भाई, मेरे को डर लग रहा है। बट एनीवेज गाइस सबसे पहले ये जो आयरन है ना हम इसको कलेक्ट करते हैं। ओके गाइस यार तो फाइनली मैंने सारा का सारा आयरन कलेक्ट कर लिया एंड मुझे नहीं लगता यहाँ पर और होना चाहिए। ओके तो यहाँ पर भी तो है, एक काम करते हैं जल्दी से इसको कलेक्ट करते हैं भाई और इस केव से ना बाहर निकलते हैं, क्योंकि मुझे लग रहा है कि यहाँ पर कभी भी कोई भी ज़ोंबी आ सकता है, तो मैं नहीं चाहता कि यार स्टार्टिंग में मैं उनके हाथों मारा जाऊँ। ओके गाइस यार तो मैं केव से फाइनली बाहर आ चुका हूँ और एक सेकेंड वहाँ पर वो सामान रखा है। और जैसा कि आप देख सकते हो सबसे पहले मैं एप्पल लेता हूँ एंड मेरे हिसाब से ये जो यहाँ पर वो था ना वुल्फ, उसने शीप को मार दिया। चलो यार उसने मेरा एक काम तो हल्का करा। यहाँ से बस मुझे दो वुल और चाहिए और यार मेरे को ना उसको टेम करने का मन कर रहा है, बट उसको कभी बाद में टेम करेंगे। और यहाँ पर रात हो रही है यार, मैं तो ध्यान ही नहीं दिया। तो सबसे पहले गाइस यार भाग कर चलते हैं एंड देखते हैं कि आखिर यार वो जो चीज़ है वो क्या चीज़ है। ओके गाइस तो हम फाइनली यहाँ पर आ चुके हैं एंड मुझे ऐसा लगता है ना कि यहाँ पर ना कोई ट्रेजर वेजर रखा होता है। और इसका पानी कैसा है यार, मतलब अगर आप उसका पानी देखोगे आपको पता चलेगा। और यार रात हो रही है भाई, मेरे को जल्दी से डिप करना होगा इसको, मतलब मुझे देखना है कि क्या यहाँ पर हमें ट्रेजर मिलता है। और यार ये क्या कर रहा हूँ मैं, बट ठीक है गाइस जल्दी से चेक करते हैं। मुझे नहीं लगता कि यार यहाँ ट्रेजर मिलता होगा। गाइस अगर आपको पता है तो मुझे जरूर से बताना।
बट मुझे लगता है बस ऐसे ही शो ऑफ के लिए है। और गाइस यार देखो, अगर यहाँ पर ये डेजर्ट है ना, मुझे काफ़ी ज़्यादा बड़ा लग रहा है ये। अगर आप ध्यान से देखोगे तो भाई बहुत दूर तक फैला हुआ है। तो गाइस यार हो सकता है कि यहाँ पर हमको बहुत सारी नई नई चीज़ें देखने को मिल जाए, और अगर हमारी किस्मत अच्छी हो तो हो सकता है कि यहाँ पर हमें डेजर्ट टेम्पल भी मिल जाए। बट एक सेकंड मैं किधर जा रहा हूँ भाई, रात हो रही है, मुझे कैसे भी करके कहीं जाना होगा। तो सबसे पहले आगे चलते हैं। यहाँ पर काफ़ी सारे कैक्टस है बट मेरे को वो नहीं लेने। और यहाँ पर रोशनी सी कैसे हो रही है, वो एक सेकेंड। तो गाइस जैसा कि आप देख सकते हो सामने की तरफ ये डेजर्ट टेम्पल है, और यहाँ पर ओ भाई भाई लावा भी है यहाँ पर, तो मैं लावा भी ले सकता हूँ। बट यार यहाँ पर रात भी हो रही है, तो सबसे पहले गाइस वहाँ चलते हैं। एंड यहाँ पर एक खरगोश के बच्चे भग जाओ यहाँ से, पहले बता रहा हूँ। नहीं यार इनको मार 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 तेरी ऐसी की तैसी, ये मर के भी नहीं दे रहे बे। ओ भाई कैसे देख रहे हो पागलों की तरह। और गाइस यार देखो मेरे पास खाना भी नहीं है यार, तो मुझे ये देखना है कि क्या उस ट्रेजर में से खाना वाना मिलता है। अबे तुम भी मर जाओ यार, एक दो तो कुछ तो दे दो यार खाने में। मैं गधेड़े, ओके मैंने मार दिया। ओ भाई कितनी दूर जाकर मरा। तो सबसे पहले गाइस जैसा कि आप सभी देख सकते हो हम ना काफ़ी ज़्यादा दूर आ चुके हैं। वैसे इतना भी दूर नहीं है हमारे अपने बेस से, बट हाँ मुझे जल्दी से नदी पार करनी होगी क्योंकि अगर ड्राउन व्राउन आ गया ना भाई खत्म कर देगा यार। और एक भी वेपन्स नहीं है। और एक क्रीपर चाचा जी कहाँ से आ गए यार। ओके ओके, तो सबसे पहले गाइस यार मैं अंदर चलता हूँ एंड बस कोई अंदर ज़ोंबी ना हो। नहीं अबे डर, बस बेवकूफ़ कहीं का। ठीक है ठीक है, मैं मैं इसको मा, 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 मार सकता हूँ भाई। सबसे पहले मैं इसको ख़त्म करता हूँ। अबे भाई इसने डरा दिया मेरे को। ठीक है गाइस, तो फाइनली मैंने उसको ख़त्म कर दिया। एंड यहाँ पर एक और है, एक और है, एक और है। ठीक है ठीक है ठीक है। अबे भाई यार टोपी वाले तुम कहाँ से लेके आते हो टोपी यार, मेरे को भी दे दो। ओ भाई ये बाहर से आया है, अबे मारेगा कैसे? रुक जा रुक जा रुक जा रुक जा। तो गाइस सबसे पहले मैं ये बंद करता हूँ कि मैं नहीं चाहता कि कोई बाहर से आ जाए। ठीक है अब मैं सेफ हूँ, बट यार मेरे पास कुछ खाने के लिए नहीं है। ओके तो मेरे पास शायद एक ये रखा था और कच्चा फूड भी तो है, हाँ तो मैं इनको पका सकता हूँ। बट सबसे पहले मैं ये एप्पल ही खा के काम चलाने वाला हूँ। ओके तो हमारा पेट वेट भर चुका है, पेट पूजा हो चुकी है। और यहाँ टॉर्च लगा देता हूँ यार, उसको कोई ज़ोंबी अंदर स्पॉन ना हो जाए। तो ठीक है, मेरे हिसाब से काफ़ी उजाला हो चुका है। तो सबसे पहले गाइजर अब हम जाने वाले हैं हमारा ट्रेजर में। तो ये वाली जगह काफ़ी सही रहेगी, इसको तोड़कर नीचे जाते हैं धीरे धीरे से। और अंदर कोई ज़ोंबी स्पॉन तो नहीं होता ना भाई। बट एनीवेज गाइजर सबसे पहले इसको तोड़ते हुए नीचे चलते हैं। एंड मेरे को एक बात का ध्यान रखना होगा, जो प्रेशर प्लेट है इस पर पाँव नहीं रखना। तो ठीक है फाइनली हम यहाँ आ चुके हैं। सबसे पहले मैं इसको ही तोड़ता हूँ यार, क्या पता गलती से उसके पे पाँव रख दूँ। बट एनीवेज सबसे पहले चेस्ट खोलते हैं एंड यहाँ से रोटन फ्लैश मिल चुका है। चलो भाई खाने वाने में काम आएगा, ये ले लेंगे। एंड सैंड वैंड नीचे यार मेरे को ये गन पाउडर काम आ सकता है, वैसे अभी काम नहीं आने वाला। तो सबसे पहले इसको खोलते हैं। ओके ओके ओके, तो हम अपनी शील्ड बना सकते हैं। एंड काफ़ी सारा गोल्ड मिल चुका है। एंड इसके अलावा एक गोल्डन एप्पल। तो ठीक है गाइस यार, और यहाँ से हमें बोन भी मिल चुकी है जिससे कि हम यार वुल्फ को टेम कर सकते हैं। बट मुझे नहीं लगता कि मैं वापस वहाँ जाने वाला हूँ। तो सबसे पहले रोटन फ्लैश भी ले लेते हैं यार।
और यहाँ देखते हैं तो यहाँ पर ये हॉर्स आर्मर है एंड यहाँ पर हम एक बो बना सकते हैं। तो सबसे पहले ये सारे का सारे कलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पर एक और गोल्डन एप्पल मिल चुका है और ये आयरन भी ले लेते हैं। भाई आयरन बहुत ज़्यादा मेन है अभी हमारे लिए। तो सबसे पहले और एक सेकेंड, ये डायमंड भी मिला है भाई हमें। ठीक है गाइस, तो सबसे पहले एक काम करते हैं, ये जो गोल्डन है इसको भी कलेक्ट करते हैं, बट कलेक्ट क्यों नहीं हो रहा? ओके तो ये कलेक्ट हो चुका है। मेरे हिसाब से गाइस यार ये ना हमें काफ़ी सही लूट मिली है, मगर यार मेरे को एक चीज़ बहुत ज़्यादा बेकार लगी कि यहाँ से बस हमें एक ही डायमंड मिला है, बट कुछ नहीं होता, कुछ ना कुछ तो मिला है। और ये सारे के सारे जो भी टीएनटी है ना वो मैं सारे के सारे लेने वाला हूँ, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि यार ये यहाँ पर रह जाए और हो सकता है ये हमारे आगे चल के काम आए। तो जल्दी से ये कलेक्ट करते हैं और गाइस यार यहाँ से बाहर निकलते हैं। यार मुझे नहीं पता कि मैं कैसे बाहर निकलने वाला हूँ, क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा गंदी वाली रात हो रही है और रात को जैसा कि आप सभी को पता है कि भाई बाहर कितने सारे ज़ॉम्बीज़ हो सकते हैं। तो मैं नहीं चाहता कि यार मैं उनके हाथों मारा जाऊं एंड मुझे नहीं लगता कि यहाँ पर और भी कुछ मेरे काम की चीज़ है। तो सबसे पहले यहाँ से बाहर निकलते हैं एंड ओके तो मेरे पास ये ख़त्म हो चुके हैं, कुछ नहीं होता। तो फाइनली हम बाहर आ चुके हैं। तो सबसे पहले गाइस मैं ना थोड़ा बहुत खाना वाना पकाने वाला हूँ एंड इसके बाद यार हम यहाँ से बाहर निकलने वाले हैं। ओके गाइस यार तो फाइनली जैसा कि आप सभी देख सकते हो मैं पूरा का पूरा रेडी हो चुका हूँ और यार हमें बस एक डायमंड और मिल जाता ना तो सच बता रहा हूँ यार मजे आ जाते, बट कुछ नहीं होता। और हाँ हम उससे सोर्ड बना सकते थे, बट ठीक है। और यहाँ रात कैसे हो गई एकदम से, मतलब अंधेरा हो गया। तो ओके सबसे पहले गाइस यहाँ से बाहर निकलते हैं एंड शील्ड वील्ड सब आ चुकी है हमारे पास, तो इतनी डरने की जरूरत नहीं है। बट हाँ यार फिर भी थोड़ा बहुत तो डरना चाहिए। तो यहाँ से मैं रुकने नहीं वाला। एंड ओके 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 सबसे पहले गाइस यार यहाँ भगते हैं और ये मकड़ी कुछ ज़्यादा ही डिस्टर्ब करती है और मैं किस साइड जा रहा हूँ यार, मेरे को किस साइड जाना है मेरे को बिल्कुल समझ नहीं आ रहा। और एक सेकंड मेरे को सामने की तरफ विलेज मिल गया। भाई मकड़ी प्लीज यार मारियो मत यार। ओके ये कुछ कह भी नहीं रहे, बस वहां पर एक आयरन गोलम हो, मैं बस यही चाहता हूँ यार मेरे से, मतलब मैं और कुछ नहीं चाहता हूँ। गधे कहीं के कहाँ स्पॉन हो रहा है वो, कैक्टस के बीच में स्पॉन हुआ है बेवकूफ़ कहीं का। बट कुछ नहीं होता गाइस, सबसे पहले वहां चलते हैं। अरे भाई यार, यार छोड़ दो भाई प्लीज़ यार, मतलब यार मारो मत प्लीज़। बट एनीवेज गाइस सबसे पहले वहां भाग कर चलते हैं एंड मेरे पीछे तो कोई नहीं पड़ा ना। और गाइस जैसा कि आप सभी देख सकते हो, मतलब ये जो कितना ज़्यादा ग्लो कर रहा है यार विलेज, लाइट एकदम तगड़ी वाली लगा रखी है। एंड यहाँ पर डे भी हो चुका है जो कि काफ़ी ज़्यादा सही है मेरे लिए, क्योंकि भाई हम बहुत ज़्यादा दूर से आ रहे हैं, वैसे इतना भी दूर से नहीं आ रहे। और यहाँ पर हमें एक डेजर्ट टेम्पल मिला एंड उसके अलावा एक डेजर्ट विलेज मिला। एंड गाइस यार लिटरली काफ़ी ज़्यादा बड़ा विलेज है, मुझे तो ये भी समझ नहीं आ रहा है कि भाई मैं आखिर शुरुआत कहाँ से करूँ। और एक सेकेंड ये रहा भैया हमारा आयरन गोलम। बट सबसे पहले गाइस यार मैं थोड़ी बहुत लूट करने वाला हूँ। एक सेकंड गधेड़े कहीं के, ओके बिल्ली भी है। ओ भाई मतलब इनको टेम करने के लिए तो यार फिश ही होती है ना, और यहाँ डेजर्ट में कहाँ फिश मिलने वाली है। बट ठीक है गाइस जैसा कि आप सभी देख सकते हो ये जो विलेज है काफ़ी ज़्यादा बड़ा है। चलो भाई घर निकलो अपने सबके सब। अबे कौन मार रहा है? ओके अबे यार मुझे ऐसा लग रहा है कि भाई दिन में ज़ॉम्बी मार रहे हैं मेरे को। बट ठीक है गाइस यार जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पर काफ़ी सारी हे बेल्स हैं, तो ये भी ले लेते हैं कि मैं नहीं चाहता कि भाई खाने वाने की कमी हो। एंड गाइस यार लिटरली यार ये जो है काफ़ी ज़्यादा सही है। एंड डेजर्ट टेम्पल के अलावा हमें यहाँ पर एक विलेज भी मिल गया। और ये, ये बटन भी होते हैं क्या?
ओ भाई ये ये मैंने पहली बार नोटिस करा कि कोई विलेज में ऐसे बटन्स भी होते हैं। ठीक है तो गाइस यार जैसा कि आप सभी देख सकते हो ये जो जगह है मेरे को काफ़ी ज़्यादा सही लग रही है, तो थोड़े बहुत उसको एक्सप्लोर करते हैं। एंड मुझे ऐसा लगा कि वहाँ पर एक और विलेज है, बट वो विलेज नहीं है मेरे हिसाब से, वो कोई पहाड़ है, बट उसको छोड़ते हैं। सबसे पहले यार थोड़े बहुत घर के अंदर चलते हैं। भाई लूट वूट नहीं मिल रही इनकी ऐसी की तैसी। अबे यार चेस्ट ही नहीं है इनके घर में। ठीक है गाइस यार तो जैसा कि आप देख सकते हो एक के घर में भी मेरे को चेस्ट नहीं मिली, और इस ये ये पता नहीं क्या चीज़ है, बट कुछ नहीं होता। सबसे पहले यहाँ से बाहर निकलते हैं। एंड वैसे काफ़ी सारे विलेजर्स हैं और मैं इनमें से किसी को गलती से मार ना दूँ, और अगर आयरन गोलम ने देख लिया ना भाई मैं ख़त्म हूँ, और ये मैं बिल्कुल भी नहीं चाहता। तो सबसे पहले गाइस जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पर काफ़ी सारे घर हैं, बट हाँ यहाँ पर एक भी, ओके ये आयरन गोलम नाच रहा है, मुझे दूर से लगा कि ये स्केलेटन है, बट फिर भी यार काफ़ी ज़्यादा सही है। और ओके इन्होंने अपने घर के अंदर कैक्टस कौन लगाता है? मेरे हिसाब से इन्होंने इसलिए लगाया क्योंकि अंदर कोई स्पॉन हो जाता है ना ज़ोंबी वोम्बी, तो बेचारा मर जाए यहाँ से इस पर टकरा टकरा के। बट ठीक है गाइस यार ये एकदम नकली विलेज लग रहा है, मतलब इसमें कोई लूट मिल ही नहीं रही मेरे को। बट कुछ नहीं होता यार भाई, एक एक चेस्ट तो दे दो यार। ओके तो यहाँ पर कुछ तो इसकी ऐसी की तैसी क्राफ्टिंग टेबल पकड़ी पागलों ने, बट ठीक है। और ओवे ये स्टेयर्स भी है इसमें। एक काम करते हैं सबसे पहले यहाँ से ऊपर ऊपर चलते हैं, रास्ता है भी ऊपर जाने का। ओ भाई रास्ता तो है, बट ये कैसी यार नकला सा <laughs> नकला क्या बोल रहा हूँ यार, नकली सा घर बना रखा है। बट ठीक है गाइस यार मतलब विलेज तो मिला ना हमें, हमारे साथी तो मिले। बेटा तेरी ऐसी की तैसी। ओ नहीं मैं नहीं भाई नहीं, मैंने मेरे हिसाब से उसको मार दिया। नहीं मुझे लगा कि मैंने विले, विलेजर को मार दिया, बट ठीक है यहाँ पर एक बैरल रखा है, इसको ओपन करते हैं, मगर नकली सा खाली है। इसको ओपन करते हैं, ये भी खाली है, गधेड़े कहीं के कुछ तो रख लिया कर। बट ठीक है गाइस यार ये नकली है भाई, सारे के सारे गरीब है मेरे हिसाब से, मतलब किसी के घर में कुछ मिला ही नहीं काम का, काम का क्या भाई हल्का सा भी कुछ नहीं मिला। और हाँ एक काम करते हैं यहाँ पर अपना पॉइंट सेट कर देता हूँ, क्योंकि अगर मैं मर बुरा गया तो मैं यहाँ पर स्पॉन हूँ। और एक काम करते हैं इनका बेड भी तोड़ लेते हैं, ठीक है ना, मेरे कहाँ आने वाला है। तो सबसे पहले गाइस यार मैं ये सोच रहा हूँ कि यार हमें तो सबसे पहले गाइस यार मैं ये सोच रहा हूँ कि हमें ना अपना घर यहीं आसपास बनाना चाहिए। एंड मुझे भरोसा है कि यहाँ पर कहीं ना कहीं हमें चेस्ट तो जरूर मिलेगी। और ये बिल्ली को देखो कैसे डर रही है, बट फिर भी गाइस यार ये जो जगह मेरे को काफ़ी ज़्यादा सही लग रही है। तो सबसे पहले एक छोटा सा हम अपना घर बनाने वाले हैं, बट मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि ये विलेज के पीछे वाली साइड है, बट कुछ नहीं होता, यहाँ से जो हमारा अपना घर है ना स्टार्ट करते हैं। ओके गाइस यार फाइनली हमारा जो घर है वो रेडी हो चुका है। मुझे लग रहा है भाई ये बहुत ही ज़्यादा अजीब सा बना है, बट कुछ नहीं होता यार, अभी के लिए काफ़ी ज़्यादा सही है। एंड हाँ एकदम सिंपल सा घर बनाया मैंने, कोई ज़्यादा टिपिकल नहीं बनाया। एंड जैसा कि आप देख सकते हो ये रही हमारी एंट्रेंस। एक काम करते हैं यहाँ पर भी थोड़ी बहुत टॉर्चेज लगा देते हैं, जिससे कि यहाँ थोड़ी बहुत रोशनी हो जाए। एंड मेरे हिसाब से इतना काफ़ी है। और हाँ यार घुटन सी लग रही है मेरे को, सबसे पहले थोड़ा बहुत खिड़की के लिए बना लेते हैं। तो यहाँ से मैं जगह खाली दे देता हूँ एंड यहाँ से भी। तो फाइनली गाइस जो हमारा घर है रेडी हो चुका है। एक काम करते हैं यहाँ पर फर्नेंस भी लगाई देते हैं साथ के साथ। जो हमारी फर्नेंस है वो ये रही, तो फाइनली फर्नेंस यहाँ रखते हैं। एंड हाँ मेन चीज़ भाई हमारा बेड यहाँ पर लगाते हैं। तो सबसे पहले हमारा बेड कहाँ पर है?
ओके ये रहा हमारा बेड। मुझे लगा कि यार जो बेड है ना वो आया ही नहीं, बट हाँ फाइनली जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पर ये ग्रीन ग्रीन सा क्या है। ओके तो ये पॉइंट सेट जब होता है ना तो ये कुछ ऐसा दिखाता है। तो फाइनली गाइस यार जैसा कि आप सभी देख सकते हो हमने भाई काफ़ी ज़्यादा मस्त एक्सप्लोर करा। बट हाँ यार मेरे को इस विलेज से ये उम्मीद नहीं थी, मतलब आधे से ज़्यादा घरों में यार कुछ मिला ही नहीं काम की चीज़ें। एंड गाइस ओके अबे बच्चा बेवकूफ़ बेइज्जती करा रही है। बट फाइनली गाइस जैसा कि आप देख सकते हो हमने भाई वन डे से ज़्यादा इस वर्ल्ड में सर्वाइव कर लिया। एंड यहाँ पर खरगोश के बच्चे मजे ले रहे हैं। बट एक सेकंड में अंदर जाने वाला हूँ। भाई सच्ची में नकली है यार ये बंदे, कुछ नहीं है इनके पास। हमने जो हमारा घर है उसको कंप्लीट कर लिया एंड वन डे से ज़्यादा यार ये सर्वाइव कर लिया एंड पूरा का पूरा अलग लग रहा है। मतलब यहाँ पर ये कैसे भाई रेगिस्तानों वाले सैंड मिट्टी के घर बना रखे हैं और हमने एकदम लकड़ी के घर बना रखे हैं। तो फाइनली गाइस यार अब हम खेलने वाले हैं माइनक्राफ्ट ट्रायल एंड देखते हैं कि आखिर जो माइनक्राफ्ट ट्रायल है वो कैसी है। ओके गाइस यार तो फाइनली हम माइनक्राफ्ट ट्रायल में आ चुके हैं और आप ये सोच रहे होगे कि मैं बादलों की ऊंचाइयों में आखिर क्या कर रहा हूँ। तो गाइस यार मैं ना यहाँ पर ए एफ के होकर बैठा था क्योंकि मैं आपको बताना चाहता था कि जो माइनक्राफ्ट ट्रायल है ना वो माइनक्राफ्ट से कैसे अलग है। और जब ये पूरा छोटा सा घर में अपना क्राफ्ट कर रहा था ना तो मेरे को यार वहाँ पर जैसा कि आप देख सकते हो वहाँ लेफ्ट हैंड साइड पर, सॉरी राइट हैंड साइड पर आपको एक रुइन पोर्टल देखने को मिल रहा होगा। मतलब जब ये मैंने पूरा का पूरा अपना छोटा सा बेस बना लिया, जब मैंने उसको देखा तो मैंने सोचा कि क्यों ना आप सभी के साथ उसको एक्सप्लोर करा जाए। तो सबसे पहले गाइस ये सारे का सारा जो सामान है ना उसको तोड़ते हैं एंड जल्दी से भाई वहां चलते हैं। एंड अगर मैं आपको अपनी सेटिंग्स में जाकर दिखाऊं तो जैसा कि आप देख सकते हो मेरे पास अराउंड भाई ट्वेल्व सेकेंड्स, सॉरी ट्वेल्व मिनट्स है इस वर्ल्ड को बस एक्सप्लोर करने के बाद। एंड then उसके बाद मैं आपको दिखाने वाला हूं कि जैसे ही जो हमारे इस वर्ल्ड में 90 मिनट्स कंप्लीट हो जाते हैं उसके बाद इसमें क्या होता है। तो एनीवेज गाइस यार जल्दी से स्टार्ट करते हैं। ओके गाइस यार तो मैंने अपना सारा का सारा सामान ले लिया है और मैं ये डर्ट क्यों कलेक्ट कर रहा हूँ यार। ठीक है मेरे को थोड़ी सी डैमेज पड़ गई। और हाँ जैसा कि आप देख सकते हो मेरे पास ये सारा का सारा सामान है जो कि मैंने कलेक्ट कर लिया था। एंड सबसे पहले भागकर वहां चलते हैं कि मैं मतलब देखने वाला हूँ कि यार वहां पर क्या होने वाला है। एंड गाइस यार जो माइनक्राफ्ट ट्रायल है ना वो पूरी की पूरी मतलब जो हमारी माइनक्राफ्ट है ना उसके जैसी है, क्योंकि भाई दोनों ही एक ही कंपनी के है। बट एक सेकेंड भाई मैं कहाँ जा रहा हूँ यार, वो उस साइड है। तो सबसे पहले एक काम करते हैं इधर से चलते हैं। तो फाइनली गाइस यार हम बस पहुंचने वाले हैं। एंड ऊपर भाई ये गोल्ड ब्लॉक लगा हुआ है, ठीक है इसको भी कलेक्ट कर लेंगे। बट उससे पहले यहाँ पर मैग्मा ब्लॉक है तो उससे बच के रहना होगा। एंड ओ, इसकी ऐसी की तैसी नकली बंदे यार ये तो बस नाइन इंगेट, इससे मतलब सॉरी नगेट्स हैं ये, इससे बस हमें ठीक है यार एक इंगट तो मिल ही जाएगा। और यहाँ पर ये फायर चार्जेस हैं ये भी ले लेते हैं, सब कुछ ही ले लो यार, मतलब नकली है यार भाई सच बता रहा हूँ। मुझे लगा बहुत ज़्यादा तगड़ी से तगड़ी चीज़ें मिलेंगी, बट एक सेकंड मुझे भाई ऊपर जाना है कुछ भी करके। अबे ये आग क्यों जला रहा हूँ मैं, ठीक है तो सबसे पहले ब्लॉक रखते हैं यहाँ पर, बट मैं रख क्यों नहीं पा रहा। एक सेकंड एक काम करते हैं इधर रखते हैं। ओके तो सबसे पहले गाइस ये जो गोल्ड है ना मैं उसको कलेक्ट करने वाला हूँ। एंड दिखने में कितना ज़्यादा खतरनाक लग रहा है। एंड अगर आप ध्यान से उस साइड देखोगे तो वहाँ पर गोट मजे ले रही है और एक सेकंड ये यहाँ गिर चुका है। तो सबसे पहले यहाँ से आगे चलते हैं। ओ भाई ये मतलब ये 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 क्या हुआ मेरे को समझ नहीं आया, मतलब ये जानवरों पर भी अटैक करती है।
ये मैंने पहली बार देखा कि यार कोई गोट, मतलब यार मैंने इससे पहले कभी नहीं देखा था। मुझे लगता था बस ये हम पर ही अटैक करती है, बट यार ये तो जानवरों पर भी अटैक करती है। बट फिर भी गाइज यार, और इनसे कुछ मिलता भी नहीं है, पागल है भाई ये, सच बता रहा हूँ। मतलब गाइज कुछ भी देकर नहीं देते। और हाँ गाइज यार, जैसा कि आप सभी देख सकते हो लेफ्ट हैंड साइड पर ना आपको ऊपर की तरफ कोऑर्डिनेट दिख रहे होंगे, जिसके थ्रू आप भी भाई इस वर्ल्ड को एक्सप्लोर कर सकते हो। और हाँ गाइज यार, जैसा कि आप सभी ने देखा कि वहां पर मेरे को रुइन पोर्टल मिला, तो सिंपल जो माइनक्राफ्ट ट्रायल का डिफॉल्ट वर्ल्ड होता है ना, सिंपल आपको वो क्रिएट करना है जो कि माइनक्राफ्ट खुद से आपको क्रिएट करने का। एंड उसके बाद आपको इसी कोऑर्डिनेट पर आ जाना है, जिससे कि आपको भी भाई रुइन पोर्टल मिल सकता है। बट एक सेकेंड यार, हमें अपना घर भी बनाना है यार। तो सबसे पहले चलते हैं एंड मैं अपनी कोई जगह डिसाइड कर रहा हूँ कि आखिर हमें किस जगह जाना चाहिए। एंड भाई मैं तो सोच रहा हूँ पहाड़ों के ऊपर बना लो एकदम अलग सबसे। और गाइस यार अगर आप ध्यान से देखोगे ना तो वो जो केव है भाई काफ़ी ज़्यादा खतरनाक लग रही है। बट छोड़ो यार, कौन सा हमें उस केव के अंदर जाना है। बट हाँ मेरा मन कर रहा है, मगर हाँ काफ़ी ज़्यादा खतरनाक हो सकता है ये मेरे लिए। तो सबसे पहले आगे चलते हैं और एक सेकेंड, अबे भाई ये रुको रुको, ये विलेज कौन मार रहे है? ठीक है ठीक है ठीक है, सबसे पहले आगे चलते हैं। एंड माइनक्राफ्ट ट्रायल में हमें विलेज देखने को मिला। एक काम, एक सेकेंड में कुछ तो गड़बड़ लग रही है इस विलेज में। तो गाइस अगर आप ध्यान से देखोगे ना तो ये ज़ोंबी विलेज है, जहाँ पर भाई विलेजर्स कम ज़ोंबी ज़्यादा रहते हैं। ठीक है यार, मतलब जो भी यहाँ विलेजर होगा ना उसमें से ज़्यादा, मतलब 99% तो आपको सारे ज़ोंबी विलेजर देखने को मिलेंगे। बट यहाँ पर रुइन पोर्टल भी है, तो ओके वहाँ गोल्ड भी है। भाई बड़े बावले बंदे हैं, ऐसी जगह पर गोल्ड लगा रखा है जहाँ पर बहुत ज़्यादा मुश्किल है निकालना। बट फिर भी यहाँ से हमें एक गोल्डन हो मिली है। एक काम करते हैं, इसको भी कलेक्ट कर लेते हैं एंड साथ में ये भी ले लेते हैं। मुझे ज़्यादा गोल्डन हो नहीं चाहिए, बट हाँ मुझे गोल्ड ब्लॉक जरूर चाहिए। तो सबसे पहले उसके पास चलते हैं एंड एक सेकंड भाई कहाँ से जाऊँगा मैं? ओके ठीक है, मैं यहाँ पर आ चुका हूँ। और अगर मैं इसको ऐसे कलेक्ट करता हूँ ना भाई, मैं सच बता रहा हूँ मेरे हाथ से वो चले जाएगा। बट एक काम करते हैं, यहाँ पर ना ये वाला जो ब्लॉक है सबसे पहले मैं इसको लगाने वाला हूँ। एंड ओके ठीक है, ये खत्म हो चुका है। तो सबसे पहले काम करते हैं, कोबल स्टोन लेते हैं एंड इसको लगा देते हैं। तो फाइनली गाइस जैसा कि आप देख सकते हो मैंने सारा का सारा यहाँ से ख़त्म कर दिया लावा। एंड मुझे ऐसा लगा कि यहाँ पर एक कोई ज़ोंबी है जो कि चिल्ला रहा है। अबे हाँ, यहाँ पर विलेजर ज़ोंबी है ना, जैसा कि गाइस आप देख सकते हो। मतलब ये ना थोड़े बहुत मेरे को ऐसा लगता है कि भाई समझदार होते हैं, ये ज़्यादा हम पर अटैक नहीं करते। बट सबसे पहले गोल्ड लेते हैं। ओके भाई मैं डर गया, पता है मुझे लगा कि मैं जस्ट लावा में जाऊंगा। ओके देख तो लो भाई आगे मेरे पास। ओके गाइस तो जैसा कि आप देख सकते हो मेरे पास यहाँ पर टोटल 18 गोल्डन इंगट्स आ चुके हैं। तो गाइस अब मैं सबसे पहले क्या करने वाला हूँ ना, यहाँ पर ही बेड लगाता हूँ एंड यहाँ पर ही जो अपना रिस्पॉन पॉइंट है ना उसको सेट करता हूँ, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि अगर भाई मेरे को बाई चांस इन ज़ोंबी विलेजर्स ने मार दिया तो मैं अपनी डिफॉल्ट जगह पर पहुंच जाऊंगा जहां पर मैं मतलब गेम के थ्रू यार स्पॉन हुआ था। और ये जगह मेरे को नहीं पता कैसी जगह है। एंड जैसा कि आप देख सकते हो मकड़ियों के जाले गधेड़े कहीं के, यार मैं इसको मारने का मन नहीं कर रहा। मेरे पास गोल्डन एप्पल है नहीं, गोल्डन एप्पल भी नहीं है, मर तेरी ऐसी की तैसी। बट एक काम करते हैं, इसको खोल के मारूंगा। मतलब यार ये ये भी ना सोचना है कि हाँ भाई तूने मेरे को बंद करके रखा है एंड फिर तू फायदा उठा रहा है मेरा।
बट एक सेकंड में इसको तोड़ ही नहीं पा रहा। बट तेरी ऐसी की तैसी, तू ऐसी मरेगा मेरा तो मर तेरी ऐसी की तैसी। बट फाइनली गाइस जैसा कि आप देख सकते हो हमने उसको तो खत्म कर दिया, बट हाँ यार साथ के साथ खाना वाना खा लेता हूँ। एंड ओके सबसे पहले यहाँ से आगे चलते हैं। बट मेरे को थोड़ा बहुत तो डर लग रहा है, इतना भी ज़्यादा डर नहीं लग रहा, बट हाँ यार थोड़ा बहुत डर लग रहा है मेरे को। ओके तो चेस्ट इसके अंदर, इसको ओपन करते हैं। काफ़ी सारा खाना मिल चुका है एंड यहाँ पर एप्पल भी मिल चुके हैं, हमें ये भी ले लेते हैं। और ये बुक हट, मैं ज़्यादा पढ़ाई वढ़ाई नहीं करता भाई, तो बुक का काम नहीं है। वैसे पढ़ाई करता हूँ यार, मगर अभी मन नहीं कर रहा पढ़ाई करने का। तो एक सेकेंड यहाँ पर ये रखा है और ऊपर क्या पता भाई ज़ोंबी बंदा हो वहाँ पर मेरा भाई स्वागत करने के लिए खड़ा हो, तो मैं बिल्कुल भी नहीं चाहता उसके हाथ लगूँ। एंड ओके ठीक है ठीक है, यहाँ पर कोई ज़ोंबी ना हो। एक सेकेंड भाई रुक जाओ यार। ओके तो यहाँ पर एक और चेस्ट है, इसको ओपन करते हैं और यहाँ से हमें एक एमरल्ड मिला है यार। मतलब हर चीज़ एक एक क्यों मिल रही है जो कि रेयर होती है। और ये पिकेक्स कौन सी है? ओके तो स्टोन की पिकेक्स है, मतलब कम से कम यार दो तो देते। और हाँ जो हमें डायमंड मिला था यार, कम से कम दो डायमंड मिलते, काफ़ी ज़्यादा सही था। और गाइस यार ये वाला विलेज भी काफ़ी ज़्यादा सही है एंड यहाँ पर काफ़ी सही लूट तो नहीं मिली, बट हाँ ये वाला घर मेरे को काफ़ी ज़्यादा आलिशान लग रहा है। और यहाँ पर एक बेल भी है, जो ज़ॉम्बी विलेजर होते हैं वो समझदार होते हैं, वो तो अपने घर के अंदर ही होंगे क्योंकि भाई उनको धूप से बहुत ज़्यादा डर लगता है। और गाइस यार जैसा कि आप सभी देख सकते हो, बस हमें ना भाई चार मिनट बचे हैं एंड उसके बाद आप सभी को पता चल जाएगा कि आखिर ये जो माइनक्राफ्ट ट्रायल है ये माइनक्राफ्ट से कैसे डिफरेंट है। बट एक सेकेंड मेरे को थोड़ा बहुत डर लग रहा है यार एंड मैंने बेड अपना वहाँ लगा रखा है तो मैं वहाँ नहीं जाऊँगा अभी। तो सबसे पहले एक काम करते हैं, इस घर के अंदर चलते हैं एंड देख कर आते हैं कि इस घर के अंदर हमें आखिर क्या क्या चीज़ें देखने को मिलती है। बट मुझे थोड़ा बहुत डर लग रहा है, बट ठीक है गाइस यार अब क्या ही कर सकते हैं। तो सबसे पहले जैसा कि आप देख सकते हो मुझे ना कुछ ज़्यादा खास लग नहीं रहा इस विलेज में, बस एक ही ज़ॉम्बी था, उस बेचारे को भी मैंने मार दिया। इतने गाइस यार मैं ना एक काम कर सकता हूँ कि मैंने अपना एक छोटा सा घर बना लेता हूँ जैसा कि हमने माइनक्राफ्ट के अंदर बनाया। और ये जगह मेरे को काफ़ी ज़्यादा सही लग रही है अपने घर के लिए। एक काम करते हैं वापस से भाई रिस्पॉन पॉइंट सेट कर देते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ क्राफ्टिंग टेबल रखते हैं एंड जो हमारे पास जितने भी वुड्स हैं ना उसको सबसे पहले भाई मैं कन्वर्ट करने वाला हूँ प्लैंक्स में एंड then भाई जो हमारा घर है उसको क्रिएट करते हैं। फाइनली गाइस यार जो हमारा घर है वो कंप्लीट नहीं हुआ यार, मतलब प्लैंक्स की कमी पड़ गई यार मेरे पास। बट हाँ जो भी है हमारी जो वॉल है वो क्रिएट हो चुकी है। एंड अगर मैं आपको अंदर दिखाऊं तो एक छोटा सा मैंने घर टाइप मतलब फीलिंग देने के लिए यहाँ पर क्राफ्टिंग टेबल एंड फर्नेस रख दी एंड इसके अलावा यहाँ पर बेड रख दिया। तो सबसे पहले यहाँ से बाहर चलते हैं, थोड़ा बहुत भाई बाहर का भी लुक दिखा देता हूँ मैं आपको एंड क्या नज़ारा हो रहा है। एंड गाइस यार अगर मैं आपको दिखाऊं बस पाँच सेकंड बचे हैं मेरे पास एंड ओके गेट खुल जा, ठीक है ठीक है ठीक है। तो फाइनली गाइस यार जो हमारा टाइम है वो कंप्लीट हो चुका है। अब मैं आपको अंतर दिखाता हूँ कि आखिर अब क्या होने वाला है। तो गाइस यार देखो मैं जैसे ये ब्लॉक तोड़ने की कोशिश कर रहा हूँ ये ब्लॉक मेरे से नहीं टूट रहा।
जैसा कि आप देख सकते हो। और अगर मैं इस गेट को बंद या खोलने की कोशिश करूंगा ना तो मैं इसको ना ही बंद कर पाऊंगा ना ही खोल पाऊंगा। मतलब इस गेम के अंदर ना मैं एक भटकती आत्मा हूँ जो कि कुछ कर नहीं सकता। और अगर आपको कोई ज़ॉम्बी मारने आ रहा है ना तो आप उससे बट बस पिट सकते हो यार। पिटने के अलावा आपके पास एक और ऑप्शन है, या तो वहाँ से भाग जाओ, नहीं तो उससे पिट के मर जाओ यार। मतलब आप उसको नहीं मार सकते ज़ॉम्बी को, मतलब किसी को डैमेज भी नहीं पहुंचा सकते एंड ना ही कुछ चीज़ क्राफ्ट कर सकते। जैसा कि आप देख सकते हो मैं क्राफ्टिंग टेबल पे भाई बजाए जा रहा हूँ कि खुल जा खुल जा, ये खुल के ही नहीं दे रही। बट हाँ अच्छी बात तो ये है, अगर आपके पास खाना है तो आप अपना खाना वाना सब खा सकते हो। और अगर जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पर एक चेस्ट है, मैं इसको ओपन करने की कोशिश कर रहा हूँ मगर ये ओपन ही नहीं हो रही। तो गाइस यार अब आपको पता चल गया होगा कि आखिर जो माइनक्राफ्ट ट्रायल है वो माइनक्राफ्ट से कैसे लगे है। इसके अंदर आपको बस एक लिमिटेड टाइम मिलता है 90 मिनट्स का, बस आपको उतने में ही जो अपना वर्ल्ड है ना उसको कंप्लीट करना होता है। और अगर आप नहीं कंप्लीट कर पाए तो भटकती आत्मा हो यार आप, जैसे कि मैं बन रखा हूँ। तो आई होप गाइज आप सभी को समझ आ गया होगा। बट हाँ हमने जो अपना घर है उसको भी क्राफ्ट कर लिया इसके अंदर। और वो तो शुक्र है कि मैंने भाई यहाँ पर ये जो है ना इसको खोल कर रखा था। और अगर मैं यहाँ पर कोई ब्लॉक प्लेस करने की कोशिश करता हूँ तो जैसा कि आप देख सकते हो मैं कोई भी ब्लॉक नहीं प्लेस कर पाऊंगा। और अगर यहाँ पर जो जानवर है अगर मैं इनको मारने की कोशिश करता हूँ तो मतलब मैं वो भी नहीं कर पाऊंगा। तो जैसा कि आप देख सकते हो भाई ये सब मेरे लिए आत्मा बन चुके हैं, या इन सभी के लिए मैं आत्मा बन चुका हूँ। तो आई होप गाइज आपको ये जो वीडियो यार अच्छी लगी होगी। और हाँ अभी जैसा कि देख सकते हो मेरे को भूख लग रही है और एक सेकेंड, हाँ मैं खाना खा सकता हूँ। तो फाइनली गाइज यार अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को जरूर से एक लाइक कर देना। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर देना। तो बस गाइज यार मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।